Hello friends, welcome back to my channel Vandana's boutique. आज मैं आप लोगों के साथ में 40 साइज के three pieces princess cut blouse की कटिंग शेयर करने वाली हूँ। इसमें दोनों साइड के नेक हमारे डीप हैं, स्लीव्स में हमें पॉप स्लीव करना है और ये जो ब्लाउज का फैब्रिक है ये है ऑर्गेंजा फैब्रिक। इसमें मैंने फ्यूजिंग को अटैच किया हुआ है। तो फ्यूजिंग कैसे अटैच किया है इसे भी मैं इसमें थोड़ा सा आप लोगों को दिखाऊंगी किस तरीके से हमें ब्लाउज में फ्यूजिंग को अटैच किया जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर हो सकती है, वीडियो को आप लोग ध्यान से देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें से सीखने को मिलेंगी। आज की वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिएगा और फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। आज की कटिंग शुरू करेंगे। मेजरमेंट स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने कॉटन का फैब्रिक लिया है, ये प्योर कॉटन है, इसको मैंने वॉश करके अच्छे से आयन कर लिया है। और ये देखिए, इसमें जो कॉटन के फैब्रिक रहता है ना, प्रेस करने के बाद वो थोड़ा सा इधर उधर खींच जाते हैं, टेढ़े हो जाते हैं। तो उतना जितना भी नीचे क्रॉस फैब्रिक है उसे मैं इसे इस तरीके से स्केल रखूँगी और एक लाइन ड्रॉ करके नीचे का पोर्शन छोड़ दूँगी। इसे हम बाद में कटिंग कर लेंगे। अब हमें बैक ओपन करना है, तो बैक ओपन के हिसाब से हम बैक साइड में हुक के लिए पहले मार्जिन छोड़ेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भी काफ़ी क्रॉस है, इस तरीके से हमें स्केल को रखना है और यहाँ पे जितना भी क्रॉस फैब्रिक है ना उसे हम बाद में कटिंग करेंगे, लेकिन हुक का मार्जिन पकड़ते हुए मैं यहाँ पे हाफ इंच फैब्रिक के यहाँ पे मार्क कर लूँगी। तो ऊपर से लेके नीचे तक मैं एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। इसमें हमारा हुक का भी मार्जिन रहेगा और नीचे की साइड में जो क्रॉस फैब्रिक आ रहा है उसको हम बाद में कटिंग कर लेंगे। ब्लाउज की लेंथ के लिए मार्किंग करेंगे। फोर्टीन एंड हाफ ब्लाउज की लेंथ है, उसमें हमें वन इंच ऐड करना है, तो फिफ्टीन एंड हाफ में यहाँ पे मार्क करेंगे और यहाँ पर भी हमें सेम मार्किंग करनी है। दोनों पॉइंट को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमारी शोल्डर की लाइन हो गई। फिफ्टीन इंच का शोल्डर है, उसका हाफ करके सेवन एंड हाफ इंच में यहाँ पे मार्क करेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी हमें यहाँ पे फुल शोल्डर का ही मार्किंग करना है। जब हम नेक डीप लगाएंगे उसके बाद हम शोल्डर में से माइनस करेंगे। अब हमें आर्मोल डाउन करना है, तो इस तरीके से मेजर टेप को रखेंगे। जब हमारे दोनों नेक डीप रहते हैं तो हमें आर्मोल के फॉर्मूले में हाफ इंच ऐड करना है। तो अब हम आर्मोल का फॉर्मूला निकालते हैं। फोर्टी हमारा फुल बस का मेजरमेंट है, उसे हमें सिक्स से डिवाइड करना है। तो सिक्स से डिवाइड करने के बाद आया सिक्स पॉइंट सिक्स, उसमें हमें हाफ इंच ऐड करना है, तो कितना हो गया सेवन पॉइंट वन। तो यहाँ पर अब हम सेवन पॉइंट वन में मार्किंग करेंगे। मेजर टेप हमारा स्ट्रेट रहना चाहिए, तो इस तरीके से सेवन पॉइंट वन में यहाँ पे मैंने मार्किंग कर लिया है।
इस लाइन को हमें स्ट्रेट करना है। ये हमारी चेस्ट वाली लाइन हुई। अब शोल्डर के लिए हमने मार्क किया है, तो उससे पहले मैं यहाँ पे नेक डीप के लिए मार्किंग करूँगी। तो नेक डीप के हिसाब से जब हमें पता चलेगा कि हमारा नेक डीप कितना है, उसी के हिसाब से हम यहाँ पर शोल्डर में से माइनस करेंगे। तो यहाँ पर पहले क्या करना है, जो मुझे डिजाइन बनाना है ना, उसके हिसाब से मैं यहाँ पे वन एंड हाफ इंच ऊपर की साइड मार्क करूँगी, क्योंकि हमें यहाँ पर से शेप देना है।
अब यहाँ पर हमें जो हुक रखने हैं वो तीन हुक रखने हैं, तो उसके हिसाब से मैं यहाँ पे टू एंड हाफ इंच में मार्क करूँगी। तो यहाँ पे हमारा अब नेक का डीप कितना हुआ, 11.75 इंच में मार्किंग है, तो हाफ इंच हमारा शोल्डर का मार्जिन है, तो 11.25 इंच हमारा नेक डीप है। तो इसके हिसाब से हम माइनस करेंगे यहाँ पे 2.25 इंच। अब माइनस किया हुआ हमारा शोल्डर मेजर करते हैं, कितना है 5.25 इंच, यानी कि साढ़े दस इंच का हमारा शोल्डर हो गया। नीचे भी हमें 5.25 इंच में मार्क करना है। अब इन दोनों पॉइंट को मिलाते हुए हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमें स्लोप करना है, तो यहाँ पे ये डीप नेक है, तो डीप नेक के हिसाब से हम बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, 0.25 इंच से लेके हाफ इंच तक का ही शोल्डर स्लोप करना है। तो यहाँ पे अभी मैं 0.25 इंच का शोल्डर स्लोप कर रही हूँ। तो इस पॉइंट को हम यहाँ से नेक के पॉइंट को स्ट्रेट कर देंगे। तो यहाँ से मैं क्रॉस लाइन कर देती हूँ, तो आपको पता चलेगा इसे हमें कटिंग करके निकाल देना है। अपर चेस्ट के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो thirty eight and half upper chest का मेजरमेंट है, उसका हमें वन फोर्थ करना है। तो यहाँ पे नाइन एंड हाफ से एक लाइन ज़्यादा में हम यहाँ पे मार्क करेंगे।
अब हमें ये डीप नेक है तो इसमें से माइनस करना है। कितना माइनस करेंगे, हाफ इंच हम माइनस करेंगे यहाँ पर से, ठीक है। अब वन एंड हाफ इंच का हम मार्जिन लेंगे।
अब हमें कमर के लिए मार्किंग करना है। 34 इंच की कमर है, उसका हम वन फोर्थ करेंगे, एट एंड हाफ में मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जो हमने हुक के लिए मार्किंग करके रखा है उसे छोड़ के ही हमें मेजर टिप को रखना है। उसके बाद हम कमर का वन फोर्थ में मार्किंग करेंगे। अब यहाँ पर मुझे बैक डार्ट नहीं देना है, तो डायरेक्ट वन एंड हाफ इंच का मार्जिन ले लूँगी। स्केल लेंगे, ऊपर वाले पॉइंट को देखना है और कमर वाले पॉइंट को दोनों को मिला देना है और ये साइड का हमारा मार्जिन भी स्ट्रेट कर देना है। अब हमें आर्मोल को शेप लगाना है, तो यहाँ पर से मैं इस तरीके से हाथ से शेप दूंगी। तो यहाँ पे पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच अंदर की साइड मार्क करेंगे, तो इस आर्मोल के शेप को हमें इस तरीके से मिला देना है।
शेप लगाने के बाद हमें आर्मोल को चेक करना है। तो ऊपर की साइड से देखिए हमें स्टिचिंग का हाफ इंच मार्जिन छोड़ देना है। तो इस तरीके से मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हमें इस तरीके से मेजर टेप को रखना है और ऐसे हम घुमाते हुए आर्मोल के पॉइंट में लेके जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए 9.75 इंच रेडी है, यानी कि हमारा आर्मोल 19 एंड हाफ का आर्मोल है, उसका हाफ रेडी आना चाहिए। तो हमारा परफेक्ट आ गया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये मार्किंग भी कर दिया। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है हमें कितना मेजरमेंट करना है, कहाँ से करना है, तो ये देखिए एक बार फिर से मैंने मेजर किया 9.75 इंच। तो ये अभी हमारा परफेक्ट है। अब हमें आर्मोल वाली लाइन को आगे बढ़ाना है और 0.25 इंच नीचे की साइड मार्क करके इस तरीके से शेप लगाते हुए आर्मोल के शेप में मिला देना है। रेडी शोल्डर हमें कितना रखना है, वन एंड हाफ इंच। तो आर्मोल की साइड से हाफ इंच का मार्जिन हमें छोड़ के वन एंड हाफ में मार्किंग करना है। अगर टोटल गिनेंगे तो 2 इंच का आर्मोल की साइड से मार्किंग करना है। अब हमारी यहाँ से नेक की विड्थ चेक करेंगे तो ये हो गया हमारा 3.25 इंच। नीचे हमें मार्क करना है थ्री एंड हाफ इंच में। तो यहाँ पे मैं थ्री एंड हाफ में ही करूँगी क्योंकि ऊपर का नेक विड्थ भी ब्रॉड है। शोल्डर पट्टी हमारी जो है वन एंड हाफ इंच की ही रखनी है, तो पहनने के बाद ब्लाउज अपने आप फैल जाएगा। अब यहाँ पे जो हमें नेक का शेप बनाना है उसके लिए हम मेजर टेप को शोल्डर के यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पर से हम सेवन एंड हाफ इंच में मार्क करेंगे। अब हो सकता है कई लोग सोचेंगे कि ये मेजरमेंट किस हिसाब से किया। जो हमारी आर्मोल वाली लाइन है उससे हमें एक इंच नीचे की साइड में मार्क करना है। अब हमें स्केल लेना है, जो हमने ये जो पॉइंट लगाया है इसे हम नेक के डीप से मिला देंगे। इस तरीके से हम ये ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पे ये हमारा हुक्का है तो उसे मैं स्ट्रेट कर लूँगी। तो एक बार यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है साइड का हम उसे कट करेंगे और हुक का मार्जिन जितना चाहिए उतना ही मैं यहाँ पे मार्किंग कर लेती हूँ। तो ऊपर का नेक शेप हमने लगा लिया है। अब नीचे की साइड से हमने वन एंड हाफ इंच ऊपर की साइड जो मार्क करके रखा है उससे हमें कमर की साइड को शेप लगाना है। तो इस तरीके से हम शेप वाला स्केल लेंगे और ऐसे हम रख के लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए हमारा कमर की साइड में ऊपर की साइड भी शेप आ गया है। हमें कमर को इसमें स्ट्रेट नहीं रखना है। तो आपको अगर स्ट्रेट रखना है तो आप इस तरीके से शेप मत दीजिए, स्ट्रेट आप नीचे की साइड से रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पूरे Back Part की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। अब यहाँ से हम कटिंग करेंगे तो शोल्डर में हमने जो स्लोप किया हुआ था मार्किंग करके रखा है उसे हमें कटिंग कर लेना है। इस तरीके से हम कटिंग करते हुए आर्मोल के पॉइंट में आएंगे। तो यहाँ पे हम नीचे वाली लाइन में कट करेंगे और साइड में भी हमें कटिंग कर लेना है। अब मैं एक बार आप लोगों को ब्लाउज की लेंथ दिखाती हूँ, हमारी ब्लाउज की लेंथ बराबर है या नहीं है। फोर्टीन एंड हाफ हमारी लेंथ है तो लाइन में बराबर आ रहा है। तो नीचे की साइड से हम इसमें स्टिचिंग का मार्जिन ऐड कर लेंगे।
एक बार फिर से हम लेंथ चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए अभी fourteen and half perfect ready आ जाएगा। आर्मोल के यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर की साइड कटा है, इसे मैं बराबर शेप कर लूँगी। तो शोल्डर के यहाँ पे कट लगाएंगे, आर्मोल के यहाँ पे भी एक कट लगा लेंगे। Back Part की कटिंग हो गई है, अब हमें फ्रंट की कटिंग करनी है। अब मैंने यहाँ पे फिर से अस्तर ले लिया है। तो यहाँ पर साइड में मैंने Back Part की कटिंग करी थी, इसी के नीचे से हमें फ्रंट पार्ट की कटिंग करनी है। फ्रंट में हमारा हुक नहीं है, पैक रहेगा, तो इसके लिए ये ऑन फोल्ड वाली साइड मैंने अपनी साइड रखा है, ओपन वाली साइड सामने की साइड में है। अब हमें फ्रंट पार्ट के लिए मार्किंग करना है। तो फ्रंट पार्ट में एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, हमारा Back Part की जो लंबाई रहती है, फ्रंट की लंबाई हमारी उससे ज़्यादा रहती है। Minimum one and half inch तक की लेंथ ज़्यादा रहती है। अगर 42 से ऊपर का साइज़ रहेगा तो हमें वन एंड हाफ की जगह टू इंच या टू एंड हाफ इंच भी लेना पड़ सकता है। तो नीचे की साइड से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब टोटल लेंथ हम यहाँ पे लेंगे 17 इंच। फोर्टीन एंड हाफ हमारी टोटल लेंथ है, वन इंच उसका स्टिचिंग का मार्जिन हुआ और वन एंड हाफ इंच हमारे फ्रंट के हिसाब से हमें जो लेंथ बढ़ानी है। दोनों पॉइंट को मिलाते हुए हमने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर ली है जो हमारी शोल्डर की लाइन है। शोल्डर के लिए मार्क करेंगे तो यहाँ पे मैं अभी जो फुल शोल्डर है उसी की मार्किंग कर रही हूँ। 15 इंच की शोल्डर है तो उसका हाफ करके हम सेवन एंड हाफ इंच में मार्क करेंगे। अब हमारा फ्रंट का नेक डीप कितना है, नाइन एंड हाफ इंच का डीप रखना है, तो उसमें हमें हाफ इंच स्टिचिंग का शोल्डर का ऐड करना है और पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच और ऐड करेंगे। जो हमारा शोल्डर हम माइनस कर देंगे उसके वजह से फिर नेक हमारा छोटा हो जाएगा। इसके लिए हम यहाँ पे टेन पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच में मार्क कर लेंगे और यहाँ से अब हम शोल्डर माइनस करेंगे। वैसे तो हमें Back Part के हिसाब से ही मार्किंग करना है, तो यहाँ पर से हम शोल्डर माइनस करेंगे टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच। तो माइनस किया हुआ शोल्डर कितना बच गया अभी, फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच। अब हमें मेजर टेप को इस तरीके से शोल्डर में रखना है और सबसे पहले हम यहाँ पे शोल्डर डाउन करेंगे। तो पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच में हम यहाँ पे इस तरीके से मार्किंग करेंगे। अब इसी पॉइंट में हमें मेजर टेप को रखना है और नीचे की साइड रखते हुए हम यहाँ पे आर्मोल के फॉर्मूले का यूज करेंगे। तो chest divide by six plus half inch, तो यहाँ पे मैं सेवन पॉइंट वन में मार्किंग करूँगी।
इस तरीके से हमें यहाँ पे पहले क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है। ये हमारी चेस्ट वाली लाइन है।
अब यहाँ पर हमें कितना मेजरमेंट रखना है, जितना हमारा माइनस किया हुआ शोल्डर है उतना ही हमें नीचे भी मार्किंग करना है। तो 5.25 इंच में मार्क कर लेंगे। दोनों पॉइंट को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे एक हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
अब यहाँ पे हमें जो शोल्डर की पट्टी रेडी रखनी है, वन एंड हाफ इंच की रखनी है, तो आर्मोल की साइड का मार्जिन छोड़ते हुए हम इसमें टू इंच में मार्क करेंगे और इस तरीके से शोल्डर डाउन करेंगे। तो ये एक लाइन मैंने ड्रॉ कर ली है। अब हमें चेस्ट के लिए मार्किंग करनी है। Thirty eight and half upper chest का मेजरमेंट है, तो इसमें हमें फ्रंट पार्ट के हिसाब से लूजिंग ऐड करना पड़ेगा। वन एंड हाफ इंच हम ऐड करेंगे तो फोर्टी इंच हुआ। फोर्टी इंच का वन फोर्थ निकालेंगे, टेन इंच में मार्किंग कर लेंगे। अब हमें आर्मोल को शेप लगाना है, तो यहाँ पे मैं एक इजी तरीका आप लोगों को बताती हूँ फ्रंट को हमें किस तरीके से शेप लगाना है। तो देखिए, जो हमने लाइन ड्रॉ करके रखी थी हाफ इंच उससे आगे की साइड मार्क करके एक दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमारी बैक के आर्मोल की लाइन हो गई। तो पहले हम बैक के आर्मोल को शेप लगाएंगे, तो इस तरीके से शेप लगाते हुए हम आर्मोल के पॉइंट में मिला देंगे। अब हमें इसके अंदर हाफ इंच आना है, तो ये हमारा फ्रंट के आर्मोल का शेप हुआ। तो पहले हम बैक को लगाएंगे, उसके बाद फ्रंट लगाएंगे, तो फ्रंट भी हमारा कम ज़्यादा नहीं होगा। अब हमें नेक का शेप लगाना है, तो ऊपर की साइड में हमारे नेक की विड्थ कितनी है, 3.25 इंच, और नीचे हमें थ्री एंड हाफ में मार्किंग करना है और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दोनों पॉइंट को ध्यान में रखते हुए एक दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ पे मैं नेक का शेप लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे कस्टमर ने ही पिक शेयर किया हुआ था, तो उसी के हिसाब से मैं यहाँ पे नेक शेप ड्रॉ कर रही हूँ। अब यहाँ पर हमने जितना शोल्डर स्लोप किया था उतना ही मार्किंग हमें यहाँ पे करना है। तो इस तरीके से मैं मार्क करूँगी। स्केल लेंगे, स्केल से दोनों पॉइंट को मिलाते हुए हम इसे स्ट्रेट कर देंगे और यहाँ पे मैं इसे लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। तो इससे आप लोगों को पता चलेगा कि ये शोल्डर हमें कटिंग करके निकाल देना है। अब हमें एपेक्स लेंथ के लिए मार्क करना है। यहाँ पे हम सेंटर में रखेंगे और इस तरीके से मेजर टेप को स्ट्रेट करेंगे। तो टेन एंड हाफ इंच की लेंथ है, उसमें हम हाफ इंच ऐड करेंगे तो इलेवन इंच में मार्क कर लेंगे और स्केल लेंगे, स्केल से इस लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारी हो गई एपेक्स लाइन। अब हम यहाँ पर three piece princess cut blouse की कटिंग कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें अंडर बस के मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर मैं फोर्टीन एंड हाफ में मार्किंग करूँगी। अगर आप अंडर बस का मेजरमेंट नहीं ले पाते हैं तो एक तरीका मैं यहाँ पे आप लोगों को बताती हूँ। तो जो हमारा एपेक्स पॉइंट है वहाँ से थ्री इंच या थ्री एंड हाफ इंच में हमें मार्किंग करके अंडर बस का मार्किंग करना है। तो ये जब 42 से ऊपर का साइज़ बढ़ेगा तो इसमें थोड़ा बहुत और चेंजेज रहेगा। जिस हिसाब से चेस्ट का साइज़ बढ़ेगा उसी के हिसाब से हमारा अंडर बस की लेंथ भी बढ़ जाएगी। इस लाइन को मैं अभी यहाँ पे डॉट डॉट करके करती हूँ और यहाँ पे ब्लू कलर चेंज कर देती हूँ, आप लोगों को पता चलेगा ये हमारा अंडर बस वाला लाइन है।
एपेक्स टू एपेक्स मार्क करेंगे। एट इंच का एपेक्स टू एपेक्स मेजरमेंट है तो उसका हाफ करेंगे फोर इंच। स्टिचिंग का मार्जिन ऐड करते हुए मैं यहाँ पे फोर एंड हाफ इंच में मार्क करूँगी। अब हमें कमर के यहाँ पे भी मार्क करना है, तो जो हमने ऊपर मार्किंग किया था एपेक्स टू एपेक्स उसमें से हाफ इंच माइनस कर देना है। तो यहाँ पर मैं फोर इंच में मार्क करके एपेक्स वाले पॉइंट को कमर के पॉइंट से इस तरीके से मिला देंगे। अब हमें डाट के लिए मार्किंग करनी है, तो यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप लगाना पड़ेगा। तो उसके लिए डाट हम यहाँ पे लगाएंगे थ्री इंच में। फोर्टी इंच साइज के हिसाब से यहाँ पे थ्री इंच में मैंने गैप दिया है। तो दोनों पॉइंट को मैंने स्केल से स्ट्रेट कर दिया है। अब नीचे से कमर की साइड से आती हुई लाइन को हमें आर्मोल की साइड बढ़ाना है। तो पहले यहाँ पे मैं आर्मोल के यहाँ पे सेंटर निकालूंगी। आर्मोल के यहाँ पे हमें डाट देना है। इसके लिए यहाँ पे हमें 1.25 इंच का पूरा हमारा डाट होना चाहिए। तो लाइन के एक साइड हम हाफ इंच से एक लाइन ज़्यादा में मार्किंग करेंगे। सेम उसी तरीके से सेंटर वाली लाइन से दूसरी साइड हाफ इंच से एक लाइन ज़्यादा। तो ये टोटल हमारा दोनों साइड का मेजरमेंट 1.25 इंच होना चाहिए। अब एपेक्स पॉइंट से हम और जो पहला वाला पॉइंट है उसको हम दोनों को मिलाते हुए इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमें दूसरी साइड भी लाइन ड्रॉ करनी है। ऊपर की साइड में हमने जो पॉइंट लगाया है उसे एपेक्स पॉइंट से इस तरीके से मिला देंगे। आर्मोल के यहाँ पे जो हमारा डाट बना है इसके अंदर भी हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसे भी हमें कटिंग करके निकालना है, इसलिए इसके अंदर मैं लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। अब हमें यहाँ पे एपेक्स पॉइंट से लेके दूसरी वाली साइड का जो लाइन है उसे मेजर करना है। 6.25 इंच है, इसका हमें पहले हाफ करना है 3.1। अब जो 3.1 आया उसका भी हमें हाफ करना है, वन एंड हाफ से थोड़ा सा आगे मार्क करना है। और दूसरी साइड भी हमें सेम वन एंड हाफ से थोड़ा सा आगे मार्क करना है, क्योंकि एक पॉइंट का कोई ख़ास मेजरमेंट नहीं आता है, इसके लिए सेंटर हम ले ही लेते हैं। और इस तरीके से देखिए, पहले हम यहाँ पे जो हमने सेंटर वाला मार्क किया था वहाँ से 0.25 इंच बाहर की साइड मार्क करेंगे। अब हमें ऊपर वाली लाइन को भी मेजर करना है। इस तरीके से हम इसका भी हाफ कर लेंगे। हाफ करके सेंटर में हमने मार्किंग कर ली है। अब 0.25 इंच बाहर की साइड मार्क करेंगे। अब हमें यहाँ पे प्रिंसेस कट का शेप लगाना है। तो यहाँ पे मैं फ्रेंच कर्व से नहीं कर रही हूँ, इसके लिए आप लोगों को हाथ से ही ड्रॉ करके दिखा रही हूँ। इस तरीके से मिलाते हुए हम लाइन में मिला देंगे। अब हमें इस तरीके से एपेक्स पॉइंट से नीचे की साइड शेप लगाना है। तो इस तरीके से हम ड्रॉ करते हुए कमर की साइड में मिला देंगे। तो एक बार मैं यहाँ पे फिर से शेप को सही कर लूँगी। तो इस तरीके से हम डार्क करते हुए कमर की साइड को ड्रॉ कर लेंगे।
नीचे की साइड में अब हमें कमर के लिए मार्किंग करना है, क्योंकि हमने डाट लगा दिया है तो थ्री इंच हमारा माइनस हो जाएगा।
अब यहाँ पर से हमें मेजर टेप को रखना है, हुक का मार्जिन हमें छोड़ के काउंट करना है। तो इस तरीके से रखेंगे। पहले हम फर्स्ट पार्ट में यहाँ पे स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ेंगे, फिर जितना हमारा मेजरमेंट आया उसे हम आगे वाले पार्ट में रखेंगे। तो यहाँ पर भी हमें स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ते हुए कमर के वन फोर्थ में मार्किंग करना है। तो यहाँ पे थर्टी फोर इंच की कमर है, उसका one fourth eight and half में मार्किंग करना है और वन एंड हाफ इंच का मार्जिन लेंगे। यहाँ पे एक चीज़ और मैं आप लोगों को क्लियर करना चाहती हूँ। मुझे एक कमेंट आई हुई थी, अगर हम फुल बस के हिसाब से कटिंग नहीं करते हैं तो चेस्ट में टाइट हो जाएगा। तो अभी मैं आप लोगों का डाउट क्लियर कर देती हूँ। तो यहाँ पे हम ये एपेक्स वाली लाइन को पहले पूरा आगे की साइड बढ़ा देंगे। अब हमें क्या करना है, आप ध्यान से देखिए। जो हमारा प्रिंसेस कट का फर्स्ट पार्ट है, यहाँ पे हमें स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ना है। दूसरी साइड पे हमें स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ के एक मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे हमें फुल बस्ट के मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। 40 इंच का फुल बस्ट है, उसका वन फोर्थ करना है 10 इंच। अब हमें इस तरीके से मेजर टेप को रखना है। फर्स्ट वाले पार्ट में मार्किंग के यहाँ तक हमें काउंट करना है, 4 इंच आया। अब इसी 4 इंच को हम दूसरे वाले पार्ट में रखेंगे जहाँ पे हमने मार्किंग करके रखी है। तो इस तरीके से हम आगे की साइड मेजर टेप को स्ट्रेट रखेंगे और यहाँ पे 10 इंच में मार्किंग करेंगे। जहाँ पे हमारा 10 इंच आ रहा है वहाँ पे मार्किंग करना है और इसमें हम लूजिंग ऐड करेंगे 0.75 इंच। क्या किया हमने यहाँ पे, फुल बस्ट का वन फोर्थ करके हमने मार्किंग किया दोनों पार्ट में और 0.75 इंच का लूजिंग दिया और वन एंड हाफ इंच का मार्जिन ले लेंगे।
अब ये तो मैंने आप लोगों का डाउट क्लियर करने के लिए मार्किंग किया है, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब इस मार्किंग की हमें ज़रूरत है तो हम करेंगे आगे की साइड मार्क। तो यहाँ पे हमें करना है, ये हमारा जो मार्किंग मार्जिन है वन इंच के आसपास आता है, तो मिनिमम तो वन इंच रहता है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे वन इंच में मार्क करूँगी।
और वन एंड हाफ इंच का मार्जिन ले लेंगे। अब हम स्केल लेंगे, जो ऊपर वाला हमारा चेस्ट का हमने पॉइंट निकाला है और कमर के पॉइंट दोनों को मिलाना है, सेंटर वाले को आपको देखना नहीं है। इसका मार्किंग अपने आप इन लाइनों के बीच में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ऊपर वाले से हम नीचे वाले को इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो फुल बस का मेजरमेंट है लूजिंग के साथ में उसी लाइन में अपने आप आ गया है और बाहर की साइड में जो वन एंड हाफ का मार्जिन लिया है उसे भी ड्रॉ कर लेंगे।
अब ये आपको डाउट क्लियर हुआ, हमारा चेस्ट का one fourth four inch, four inch को आगे रखा, टेन इंच हमारा यहाँ पे आ गया, देखो टेन इंच हमारा यहाँ पे आ गया और इतना हमारा लूजिंग हो गया क्योंकि हमने ऊपर अपर चेस्ट में भी लूजिंग दिया है।
तो यहाँ पे आपका चेस्ट का डाउट मैंने दूर कर दिया है। I hope ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी।
अब हमें आर्मोल के यहाँ पे आना है। वन इंच हम नीचे की साइड मार्क करेंगे। यहाँ पे आप पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच भी कर सकते हैं। बाद में हम बैक पार्ट से मेजर करेंगे तो वो बराबर हमारा मेजरमेंट समझ में आ जाएगा। तो वन इंच मैंने नीचे की साइड मार्क कर लिया है। अब हमें दोनों पैनल्स को मेजर करना है, ये हमने पहले किया नहीं है। तो एपेक्स पॉइंट में रखते हुए हम पहले लाइन को मेजर करेंगे। फाइव एंड हाफ से एक लाइन आगे है, तो इस तरीके से घुमाते हुए दूसरे पैनल में ले जाएंगे। जहाँ पे हमारा मेजरमेंट आ रहा है वहीं पे हमें मार्क करना है। तो यहाँ पे फाइव एंड हाफ से एक लाइन ज़्यादा है, वहीं पे मैंने क्रॉस कर लिया है। अब ऊपर की साइड से भी हमें इस तरीके से मेजर टेप को रखना है और एपेक्स पॉइंट तक हमारा फाइव एंड हाफ है। अब वहीं पे एपेक्स पॉइंट में रखते हुए हम दूसरे पैनल की साइड में इस तरीके से मार्क करेंगे। तो यहाँ पे फाइव एंड हाफ में मार्किंग हो गई। अब हमने यहाँ पे जो मार्किंग करके रखी है, यहाँ पर से हमें नीचे की साइड आर्मोल का शेप बनाना है। तो इस तरीके से शेप देते हुए हम लाइन में मिला देंगे। अब हम इस डाट को अगर माइनस कर देंगे, जैसे देखिए इस तरीके से हम इसे स्टिच कर देंगे तो ऐसे हमारा एक के ऊपर एक हमारा ये आ जाएगा। तो देखिए हमारा आर्मोल बराबर मिलना चाहिए, आर्मोल का शेप बराबर आना चाहिए। तो देखिए ऊपर की साइड से लाइन हमारे बराबर तरीके से उसमें बैठ जाएगी स्टिच करने के बाद। अब हमें करना है साइड्स को मैच। तो बैक पार्ट हम ले लेंगे, पहले दोनों के साइड्स को मैच करेंगे। अगर हम साइड मैच नहीं करेंगे तो एक पार्ट छोटा एक पार्ट बड़ा भी हो सकता है। तो इस तरीके से पहले बैक पार्ट के दोनों बराबर कर लेते हैं हम। तो इस तरीके से रखते हुए हम नीचे की साइड में मार्क कर लेंगे। जो हमारा बैक साइड का लेंथ आ रहा है सेम उसी के हिसाब से मार्क करना है। तो इस तरीके से मार्क करेंगे। अब हमें बैक पार्ट को हटाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे लाइन के ऊपर ही मार्किंग आई है, तो हमें लेंथ बढ़ाने की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ी क्योंकि हमने एक साथ में लेंथ बढ़ाई हुई है, इसके लिए हमारा इसमें बढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब नीचे की साइड में जो हमने डाट दिया था यहाँ पे भी मैं लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। तो ये हमारा पार्ट कटिंग करके निकल जाएगा। इसके लिए मैं यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, ये आपको समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए हमारे कहाँ कहाँ पे हमने लाइन ड्रॉ करके रखी है, वो वो पार्ट हमारा कटिंग करके निकल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कई लोग डार्ट लगाते हैं। अभी तो मैं डार्ट नहीं लगा रही हूँ, लेकिन आप लोगों को बताती हूँ किस तरीके से आप लोगों को डार्ट लगाना चाहिए। एपेक्स पॉइंट से हमें इस तरीके से 1.25 इंच हुक वाली साइड को आना है और इस तरीके से हम यहाँ पे 0.75 इंच का डार्ट लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे भी मैंने ड्रॉ कर लिया है। तो ये इससे फिटिंग बहुत अच्छी आती है जब आपके नॉर्मल नेक रहते हैं।
और अभी जो मेरा नेक है नाइन एंड हाफ इंच का नेक डीप है, तो काफ़ी डीप है, तो मैं यहाँ पे डार्ट नहीं लगाऊंगी। और मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि इस तरीके से आप सेंटर में भी डार्ट लगा सकते हैं, इससे भी प्रिंसेस कट का फिटिंग बहुत अच्छे से आता है। वहाँ पे जो चेस्ट के यहाँ पे लूजिंग रहती है कपड़े की, वो लूजिंग इस डार्ट से पूरा ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे प्रिंसेस कट की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हमें इसे थ्री पीस में कन्वर्ट करना है। नीचे से जो हमारी बेल्ट है उसे हमें अलग करना है। तो किस तरीके से करेंगे यहाँ पे ध्यान से देखिए। अब यहाँ पर हमने जो अंडर बस की लाइन ड्रॉ करके रखी है वहाँ से वन एंड हाफ इंच ऊपर की साइड हम मार्क करेंगे। अब हमें इसे इस तरीके से मिलाते हुए अंडर बस की लाइन में मिला देना है। तो हम स्केल लेंगे और यहाँ पे शेप स्केल का यूज करना है। इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे लाइन को और इसी लाइन को हम आगे को बढ़ा देंगे। तो यहाँ पर मैंने टू पीस प्रिंसेस कट को थ्री पीस प्रिंसेस कट कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा ये बेल्ट हो गया। अब हमें कटिंग किस तरीके से करना है, हम बेल्ट को तो अलग से दूसरे कपड़े में कटिंग करेंगे, ऊपर वाले पीस को हम इसी में कट करेंगे। तो नीचे की साइड में मैं ऊपर का मार्जिन ऐड कर लूँगी। हाफ इंच का मार्जिन ऐड करते हुए मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली है। बेल्ट को हम अलग से कटिंग करेंगे क्योंकि इसमें अभी हमारा डाट का भी मार्जिन है, उसे हमें माइनस करना पड़ेगा। बेल्ट की कटिंग करने के टाइम पे ध्यान रखना है हमें किस तरीके से कटिंग करना है। तो एक बार मैं मेजरमेंट करके आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा जो आ रहा है मेजरमेंट थ्री एंड हाफ आ रहा है। तो ऊपर से हमें स्टिचिंग का मार्जिन इसमें ऐड करना है हाफ इंच और कमर की साइड का टू एंड हाफ है तो हाफ इंच स्टिचिंग का ऐड करके थ्री इंच में मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हमारे belt with princess cut blouse की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे मैंने मार्किंग करके रखा है, मार्जिन लिया है, वहाँ पे कट करना है। सेंटर में हमने ऑलरेडी पहले से ही मार्जिन ऐड किया हुआ है तो इसमें हमें अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है। आर्मोल की साइड से भी हमें लाइन में ही कट करना है। शोल्डर से हमने जो माइनस किया है उसे ही हमें कट करना है। अब शोल्डर में और अपेक्स पॉइंट में एक एक नॉच लगा लेंगे। अब यहाँ पे देखिए सेकंड पीस में हम किस तरीके से कटिंग कर रहे हैं। नीचे से मार्जिन लिया और इस तरीके से हमें शेप में ही कट करना है। जो हमने प्रिंसेस कट का शेप लगाया हुआ है उसी के हिसाब से कट करना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से कट करते हुए हम आर्मोल की साइड से यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो साइड वाला पीस भी हमारा कट हो गया है। आर्मोल के यहाँ पे एक हम कट लगाएंगे और अपेक्स पॉइंट में भी हमें एक कट लगा लेना है। अब हमें बेल्ट की कटिंग करनी है तो मैं यहाँ पर से कट करूँगी। यहाँ पे हम जॉइंट लगा लेंगे हुक वाली साइड में। तो एक लाइन ड्रॉ करिए और यहाँ पे स्टिचिंग का मार्जिन मैं जॉइंट वाला ऐड कर लूँगी। नीचे की साइड से हमें स्ट्रेट कर लेना है।
अब जो फ्रंट में हमारा सेंटर आएगा, यहाँ पे हमें फोर इंच में मार्किंग करना है, मैंने बताया था पहले ही। और कमर की साइड में पहले हम यहाँ पे वन फोर्थ कमर का और वन एंड हाफ इंच का मार्जिन, टू एंड हाफ था तो यहाँ पे थ्री इंच में मार्क कर लेंगे। अब हमें शेप स्केल लेना है। दोनों पॉइंट को ध्यान में रखते हुए इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करेंगे और ये जो मार्जिन वाला था इसे भी मैं अलग से ड्रॉ कर लेती हूँ तो आपको समझ में आएगा। तो ऊपर की साइड में मैंने साइड वाले पीस को रखा है और इस तरीके से हम मिलाते हुए लाइन नीचे की साइड कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी बेल्ट की भी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। लाइन के ऊपर ही हमें कट करना है। ऊपर का ये जो मार्जिन है इसी के हिसाब से हम कट करेंगे। प्रिंसेस कट के ऊपर के जो दोनों पैनल है उसके साथ में मैं बेल्ट को एक बार रख के दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरीके से हमें रखना है। ये चेक कर रहे हैं हम। देखिए यहाँ पे स्टिचिंग का मार्जिन भी छोड़ना है, ये याद रखना है हमें। इस तरीके से रखेंगे और इसे फिर हम सेकंड पार्ट में रखेंगे। अब ये यहाँ पे देखिए बराबर हमारा आ गया, हल्का सा है, उसे हम अभी कट नहीं करेंगे। और एक तरीका इसके ऊपर हम रख के देखेंगे तो इस तरीके से देखिए ये हमारा बराबर आ गया है। सभी पीसेस को हम साइड कर लेंगे। अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो देखिए मैंने किस तरीके से फोल्ड करके रखा है। तो इस तरीके से मैंने स्लीव्स को फोल्ड करके रखा है। अब हमें नीचे से एक लाइन ड्रॉ करनी है और हाफ इंच का मैंने नीचे की साइड में मार्जिन भी ले लिया है। नाइन एंड हाफ इंच की लेंथ है, उसमें हम हाफ इंच ऐड करके टेन इंच में मार्किंग करेंगे। नीचे का मैंने पहले से ही हाफ इंच मार्जिन लिया हुआ है, इसके लिए मैं ऊपर हाफ इंच ही ऐड कर रही हूँ। तो दूसरी साइड भी मैंने सेम मार्किंग कर लिया है। अब यहाँ से हमें आर्मोल डाउन करना है 3.75 इंच में। ये एल्बो लेंथ तक स्लीव है तो हम थ्री एंड हाफ से लेके फोर इंच तक हम आर्मोल डाउन कर सकते हैं। दोनों लाइनों को स्ट्रेट कर देंगे। अब यहाँ से हम मार्किंग करेंगे वन एंड हाफ इंच में और आर्मोल के लिए मार्क करेंगे। जितना हमारा आर्मोल है उसका हाफ करना है हमें। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आर्मोल में से माइनस कर रही हूँ क्योंकि हमने थोड़ा सा डाउन भी किया है और ये पफ स्लीव है, थोड़ा सा लूज रहता है तो उसमें हम कम भी लेंगे, थोड़ा चल जाता है। तो यहाँ पे मैंने नाइन इंच में मार्क कर लिया है आर्मोल को। अब बॉटम के लिए मार्क करेंगे। इलेवन एंड हाफ इंच का बॉटम है, उसका हाफ करेंगे। 5.75 इंच में यहाँ पे मार्क करेंगे। अब हमें शेप स्केल लेना है। शेप स्केल से हम बॉटम वाले पॉइंट को आर्मोल के पॉइंट से इस तरीके से शेप देंगे और बाहर की साइड में 1.25 इंच का मार्जिन ले लेंगे। इसमें हम कम भी कर सकते हैं, वन इंच का भी ले सकते हैं स्लीव्स में।
अब हमें ऊपर की साइड में आना है। यहाँ पर से हम इस तरीके से शेप देंगे और आर्मोल के पॉइंट में हम मिला देंगे। ऊपर की साइड में हमें पफ के लिए मार्किंग करना है, तो किस हिसाब से हमें करना है। अगर हमें टू इंच का पफ बनाना है तो हमें फोर इंच में मार्किंग करनी है। अगर थ्री इंच का पफ बनाना है तो हमें सिक्स इंच में मार्किंग करनी है। तो उसी के हिसाब से आपको मार्क करना है। जितना भी आपको पफ रेडी रखना है उसका आपको डबल करके ऊपर मार्क करना है। मुझे यहाँ पे टू एंड हाफ इंच का करना है तो मैं फाइव इंच में मार्क करूँगी। उससे पहले हम इसकी विड्थ चेक करेंगे। तो आर्मोल के पॉइंट से हम इस तरीके से मेजर करेंगे। यहाँ पर हमारा एट एंड हाफ, उसका हाफ करके फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच में मार्किंग करेंगे। इस लाइन को हमें ऊपर की साइड बढ़ा देना है। अब हमें जितना पफ बनाना है उसकी लेंथ के लिए मार्क करना है। फाइव इंच में मैं यहाँ पे मार्क करूँगी क्योंकि टू एंड हाफ इंच का मुझे रेडी पफ चाहिए। तो यहाँ पे भी फाइव इंच में मार्क करके ये दोनों पॉइंट को ध्यान में रखते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम ऊपर की साइड से शेप लगाएंगे। इस तरीके से फ्रेंच कर्व को रखेंगे और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ से हमें फ्रेंच कर्व को उल्टा करना है और आर्मोल की साइड को लाइन को बढ़ा देना है। तो ये हमने पफ स्लीव के हिसाब से लाइन ड्रॉ कर ली है। फिर से हमें फ्रेंच कर्व को लेना है और इस तरीके से हाफ इंच अंदर की साइड में आके एक दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमारे फ्रंट के आर्मोल का शेप है। तो यहाँ पर फिर से हमें फ्रेंच कर्व को उल्टा करना है और इस तरीके से हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है और ये हमारा बाहर वाला बैक का आर्मोल है। मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो नीचे की साइड से मैंने जो क्रॉस फैब्रिक था वो कटिंग कर लिया है। अब ऊपर की साइड से हमने जो शेप लगा के रखा है उसी के ऊपर कटिंग करना है। तो यहाँ से भी हम लाइन के ऊपर ही कट करेंगे। आर्मोल के यहाँ पे एक कट लगाएंगे और शोल्डर के यहाँ पे भी एक कट लगा लेंगे। स्लीव्स को ओपन करेंगे, फ्रंट के आर्मोल की भी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पफ स्लीव की कटिंग कंप्लीट हो गई है। स्लीव्स को हम फिर से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे जो मार्किंग करके रखी है यहाँ पे एक कट लगाना है। यहाँ पर से हम प्लेट बनाना स्टार्ट करेंगे। आज की कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। जल्द ही मैं इसकी स्टिचिंग की वीडियो भी अपलोड करूंगी। अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching.